अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ अपनी बहुत ही मज़ेदार mango ice-cream की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले हम इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं।
व्यूवर्स, आइसक्रीम बनाने के लिए मैं यूज़ करूँगी 3 मीडियम साइज़ मैंगोस। इसे मैंने ऑलरेडी डीसीड करके क्यूब्स में कट कर लिया है। 300 ml मैं इसमें यूज़ करूँगी कंडेंस मिल्क, 400 ml मैं इसमें यूज़ करूँगी क्रीम।
एंड ऑलमोस्ट 2 पिंच मैं इसमें ऐड करूँगी येलो फूड कलर। और अब हम इसके प्रोसेस की तरफ चलते हैं।
व्यूवर्स, अब मैं ब्लेंडर ऑन करने लगी हूँ और ऊपर से इसका कैप रिमूव कर दिया मैंने और अब मैं इसमें क्रीम ऐड करूँगी। मैंने इसमें 2 क्रीम्स ऐड कर दी हैं 400 ml की। व्यूवर्स, हमारी क्रीम अच्छी तरह से बीट हो चुकी है। अब हम ब्लेंडर को बंद करेंगे। अब मैं इसके अंदर मैंगोस ऐड करूँगी। अब हम अपना ब्लेंडर ऑन कर देंगे। व्यूवर्स, अब हम इसके अंदर कंडेंस मिल्क ऐड करेंगे। मैंगोस अच्छी तरह से ब्लेंड हो चुके हैं। मैं इसमें 300 ml condense milk add कर रही हूँ। अब हम इसे ब्लेंड कर लेंगे। व्यूवर्स, हमारी आइसक्रीम का मिक्सर अच्छी तरह से बीट हो चुका है। अब हम ब्लेंडर को ऑफ करेंगे और इसे आइसक्रीम पॉट में डाल देंगे। व्यूवर्स, अब हम इसके अंदर आइसक्रीम मिक्सचर ऐड करेंगे।
आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं और जो हमने येलो फूड कलर ऐड किया था उसकी वजह से इसका कितना खूबसूरत कलर आया है।
अब आप इसको 1 से 2 बार टैप करें ताकि आपकी आइसक्रीम इक्वल हो जाए। और अब मैं आइसक्रीम पर बटर पेपर लगा दूंगी। बटर पेपर लगाने से ये फ़ायदा होगा कि आपकी आइसक्रीम में क्रिस्टल्स नहीं बनेंगे और ये बहुत अच्छी तरह से फ्रीज़ होगी।
अब हम इसे 12 to 15 hours के लिए फ्रीज़र में रख देंगे और फिर मैं आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाऊंगी।
व्यूवर्स, आप देख सकते हैं हमारी आइसक्रीम रेडी हो चुकी है। अब हम इसके ऊपर से बटर पेपर को रिमूव करेंगे और अब मैं आपको स्कूप लेकर दिखाऊंगी आइसक्रीम का कि हमारी आइसक्रीम कितनी सॉफ्ट बनी है। व्यूवर्स, आप देख सकते हैं आइसक्रीम कितनी सॉफ्ट है और इसका जो फर्स्ट स्कूप मैं निकाल रही हूँ वो भी कितना सॉफ्ट बना है। व्यूवर्स, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आप पहले इसे सब्सक्राइब कर लें। आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching.